अगर आपने अपने लोकल गांव के toll plaza का पास बनवा रखा है ऑनलाइन फास्टैग से, तो उसको घर बैठे कैसे रिचार्ज करें वो हम इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं। तो आइए इसको शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको जाना होगा ihmcl के पोर्टल पे, और वहाँ जाने के बाद आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। आप थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे फास्टैग फास्टैग यूजर का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बाई monthly pass का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आपको toll plaza सेलेक्ट करना है। गामरोज toll plaza मैं पास बना रहा हूँ, और नीचे कैप्चा डाल के इसको सबमिट कर देना है। मैंने इसको कैप्चा डाल के और सबमिट कर दिया है। यहाँ पे आपको वीआरएन पे आपको क्लिक करके और यहाँ पे आपको सर्च करना है व्हीकल नंबर डाल के। पहले आपको व्हीकल नंबर डालना है और उसके बाद इस पर सर्च पे क्लिक करना है। यहाँ आपकी फास्टैग की डिटेल्स आ गई है। अब आपको करना क्या है, यहाँ आपको toll plaza फिर से सिलेक्ट करना है, जिस toll plaza का आप पास बनवा रहे हैं। तो ये मैंने toll plaza सेलेक्ट कर लिया है, आपको ओके कर देना है। यहाँ लोकल 20 किलोमीटर होने चाहिए और आपको यहाँ पे डेट सही से सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपका ऑलरेडी पास बना हुआ है तो उस डेट का ना करें, उसके अगले दिन से करें, तो आपको ये सिलेक्ट कर लेगा। अब गेट पास अमाउंट पे क्लिक करने के बाद 315 आ गया है। आप परचेस पास पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको फिर से परचेस पे क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना है। नीचे ईमेल आईडी देना है, जो भी आपका ईमेल आईडी है वो एंटर कर देंगे नीचे। Then proceed पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको यूपीआई फ़ोन पे करना है, गूगल पे करना है, जो भी करना है आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। मैं यहाँ क्यूआर कोड भी कर सकता हूँ, तो क्यूआर कोड पे क्लिक करने के बाद कंटिन्यू एंड पे आपको सात रुपये ज़्यादा देने पड़ेंगे, तीन सौ बाईस रुपये यहाँ पे आ रहा है। ये क्यूआर कोड को आप स्कैन कर लीजिए। क्यूआर कोड स्कैन करने के बाद आपको आपका पास रिचार्ज हो चुका है। यहाँ पे आपको रिसिप्ट दिख जाएगा, आप उसे डाउनलोड कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जो भी करना है कर लीजिए। अगर कोई भी समस्या आती है पास बनाने के बाद भी अगर आपके पैसे कट रहे हैं तो आप नीचे दिए गए कस्टमर केयर नंबर भी है, उस पर कॉल करके रिसॉल्व करा सकते हैं।